जून के महीने में मनेगा नौकरी का जैशन लोग जानना चाहते हैं युवा जानना चाहते हैं कि कब तक ये वेलवे की जिस परिक्षवा को लेकर हाल ही में च्छात्र नरास थे उसको लेकर सरकार ने बड़ा एलान कर दिया है क्या हुआ एलान और इस तिक शात्रों का फाइदा क्या होगा देखिये इस रिपोर्ट में यह जो दोनों सर्वेसे से हैं इनका रिक्रूट्मेंट हो जाएगा कितने साल अभी और लग सकते हैं सालों की बात ही नहीं है तो महीनों की बात है सिरफ जैसी कमिटी की रिकमेंडेशन एकसेप्ट करते हैं उसके तुरूंत बाद में बरती का प्रोसेस भी चालू हो जाएगा और कुछ ही महीनों में कम्प्लीट करेंगा जी हां ठीक सुना आपने एवीपी न्यूस से खास बातचीत में रेल मंत्री अश्विनी वैशनो परीक्षावेबात को लेकर जिस जाच कमिटी की रिपोर्ट की बात कर रहे हैं सूत्रों के मताबिक उसकी जाच रिपोर्ट चार मार्च को आ जाएगे और उसके चार महीने बाद यानी जून में नोन टेक्निकल पॉपलर कैटेगरीज और लेवल वन के सफल परिक्षार्टियों की बहाली शुरू हो जाएगे कि कमिटी का अगर आप नोटिफिकेशन देखेंगे उसमें तीन हफ़ते रखे गए रेप्रेजेंटेशन रिसीव करने के लिए आज करीब करीब एक लाग से अधिक रेप्रेजेंटेशन आ चुके हैं उन सबका इन पैरलल समय नश्ट किये बिना इन पैरलल उसका इवैलि में तुरांत उसके बाद में बर्तियों का प्रोसेस चलू हो जाएगा भी सस्पेंड किया हुआ है आपको बता दे कि 24 जन्वरी को पटना से शुरू हुए हिंसक विरोत प्रदर्शन के बाद रेल्वे ने एंटीपीसी और लेवल वन परिक्षा को स्थगित कर हाई पावर की शिकायते और सुझाव सुने जाएंगे जिन परिक्षार्टियों को कोई शिकायत है तो वो इस समयती को 16 फर्वधी तक अपनी शिकायते भेज सकते हैं रिजल्ट में जो शॉटलिस्टिंग का प्रोसेस है इसको लेकर के आपके मन में कुछ धांतिया है तो उसके निराकरन के लिए रेल्वे प्रतिबद्ध है हम काफी समयती हैं इस मुद्दे को लेकर के और आपकी हर बात को हम बिलकुल धार पुर्वक सुनेंगे दरसल रेल्वे ने इस साल 2019 में लोग सभा चुनाओ के वक्त एंटीपीसी के जरिये 35,308 पदों के लिए और ग्रूपडी के लगभग 1,03,000 पोस्ट के लिए आवेदन मंगाया था रेल्वे के मुताबिक इन पदों के लिए करीब सवा करोर चात्रों ने आवेदन किया था इसमें से एंटीपीसी परीक्षा के नतीजों का एलान पिछले महीने हो चुका है लेकिन चात्र इसमें गड़बडी का आरोप लगा रहे है वही 23 परवरी 2022 को दो चर्णों में होने वाली ग्रूप डी की परीक्षा की आखनी तारीक भी आगे बढ़ा दी गई है क्योंकि चात्र सिर्फ एक चरण में एक्जाम कराने की मांग पर रणे है